Hello everyone, welcome to Quant Study. ये आपका DIRECTION SENSE का पार्ट थ्री है। इस वीडियो में हम DIRECTION SENSE टॉपिक का शैडो वाला जो कॉन्सेप्ट होता है वो डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, आप हमसे Facebook पे भी कनेक्ट कर सकते हैं, INSTAGRAM पे भी कनेक्ट कर सकते हैं, ये हमारा यूज़र नेम है। साथ ही TELEGRAM का ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो जैसा आप जानते हैं, JKSSB class four reasoning का ये सिलेबस है जिसमें से वेन डायग्राम के लेक्चर्स अपलोड हो चुके हैं। साथ ही DIRECTION SENSE के भी दो पार्ट्स अपलोड हो चुके हैं and this is the third part. So DIRECTION SENSE part two के एंड में जो ट्राई दिस योरसेल्फ क्वेश्चन था उसको देख लेते हैं, उसका सोल्यूशन देखते हैं and then we'll start with today's lecture. तो क्वेश्चन में लिखा है Reena walked from A to B ten feet towards east. ठीक है, रेफरेंस के लिए we will make this diagram जो नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट को रिप्रेजेंट करती है। सो, ये पॉइंट ए है, यहाँ से रीना ने वॉक किया टुवर्ड्स ईस्ट डायरेक्शन और उसने चला कितना, टेन फीट, तो हम यहाँ पे टेन लिख लेंगे। Then she turned to the right. जिन्होंने पार्ट वन भी देखा है, पार्ट टू देखा है, दे नो कि अगर आपको राइट टर्न लेना है हाउ डू वी डिसाइड। तो अगर वो ईस्ट की तरफ जा रही थी and she has to take a right turn, तो हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में देखते हैं कि कौन सी डायरेक्शन है, यानी south. So now she will turn towards south. Okay, तो यहाँ से वो साउथ की तरफ टर्न करेगी and she will walk three feet, तो यहाँ पे हम थ्री लिख लेंगे। Again she turn to the right. जब राइट टर्न ही लेना है तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में देखेंगे साउथ से वेस्ट होता है। So now she will start walking towards west and उसने कितना डिस्टेंस चला है, फोर्टीन फीट। तो जैसा पार्ट टू में भी हमने देखा था, we have to do it like this कि अगर ये डिस्टेंस टेन है और ये टोटल फोर्टीन उसने चला टुवर्ड्स द वेस्ट डायरेक्शन, और क्वेश्चन में हमें पूछा क्या गया था, how far is she from A, तो हमें डिस्टेंस कौन सा निकालना है, ए से लेके इस लास्ट पॉइंट का डिस्टेंस निकालना है। तो इसको निकालने के लिए हमने देखा था कि we have to make a right angled triangle और पाइथागोरस थ्योरम को यूज़ करके हम इसको सॉल्व करेंगे। वी नो दैट यहाँ पर एक रेक्टेंगल बन गया है जिसकी लेंथ टेन है और विड्थ क्या है, थ्री। ठीक है, तो ट्रायंगल की भी ये जो परपेंडिकुलर साइड है इसका डिस्टेंस हो गया थ्री, इसकी लेंथ हो गई थ्री, और जो बेस है राइट एंगल ट्रायंगल का वो कितना होगा, बिकॉज ये टोटल फोर्टीन था, दिस वाज टेन, तो ये ट्रायंगल का जो बेस है दिस विल बी फोर। तो हमें निकालना है ये हाइपोटेन्यूज की लेंथ। तो ये कैसे निकलेगी, हम जानते हैं under root of three square plus four square. तो इसको अगर हम सॉल्व कर ले तो ये क्या बनता है, अंडर रूट नाइन प्लस सिक्सटीन जो कि होता है ट्वेंटी फाइव, यानी कि इसका जो आंसर है वो होगा फाइव फीट।
जो लोग फर्स्ट time हमारी वीडियोस देख रहे हैं उनको मैं बता दूं, अगर आपको सारी वीडियोस अभी तक जितनी डली हैं JKSSB class 4 के लिए वो देखनी है तो आप प्लेलिस्ट टैब में जाकर ये वाली जो प्लेलिस्ट है general awareness, reasoning, JKSSB class 4, ठीक है, साथ ही मैथ्स, तो आप इन प्लेलिस्ट से वो सारी वीडियोस एक्सेस कर सकते हैं। So let's now start with the concept of shadows. ठीक है, ये तो सभी जानते हैं कि मॉर्निंग time में या क्वेश्चंस में कभी-कभी ऐसे लिखा होता है जस्ट आफ्टर सनराइज, ठीक है, उसका एक ही मतलब है कि सुबह का time है, तो सुबह के time पे जो सन है वो आपका ईस्ट में होगा। तो पहले हम ट्राई करेंगे कि मॉर्निंग time के रेफरेंस में ही इसको समझते हैं। ठीक है, तो आप सपोज कीजिए यहाँ पर एक आपका ऑब्जेक्ट है, फॉर एग्जाम्पल एक पोल है यहाँ पर, तो इसकी शैडो कहाँ पर पड़ेगी? जो पोल की शैडो है यहाँ पर होगी, किस डायरेक्शन में? वेस्ट में। कोई पोल होगा या पर्सन होगा, उसकी जो भी शैडो है वो वेस्ट डायरेक्शन में ही होगी, क्योंकि लाइट जो है वो आपकी ईस्ट से आ रही है। अगर लाइट सोर्स ईस्ट की तरफ से आ रही है तो शैडो आपकी वेस्ट में होगी। ठीक है, फर्स्ट कॉन्सेप्ट हो गया आपका। सेकंड कॉन्सेप्ट इसमें ये आता है, if the person is facing towards north, तो उसका जो लेफ्ट है वो यहाँ आएगा और उसका राइट साइड जो होगी वो ईस्ट की तरफ होगी। ईस्ट की तरफ राइट साइड होगी और वेस्ट की तरफ उसकी लेफ्ट साइड होगी। तो अगर आपसे पूछा जाए कि एक पर्सन है जो कि नॉर्थ फेस करके खड़ा है और time जो आपको गिवन है वो है मॉर्निंग time, तो उसकी शैडो जो है वो लेफ्ट साइड होगी या राइट साइड? ये लेफ्ट या राइट किसके हिसाब से देखना है? इस पर्सन के। तो हमें पता है मॉर्निंग time है तो सन जो है वो ईस्ट में होगा, तो शैडो वेस्ट में होगी। सो वी नो अगर पर्सन नॉर्थ फेसिंग है तो वेस्ट उसके लेफ्ट साइड होगा, तो आंसर हम बोल देंगे कि लेफ्ट है। उसी तरह से अगर हमें बोला जाए कि ये जो पर्सन है ये साउथ फेस करके खड़ा है, अगर इसने फेस नॉर्थ की जगह साउथ किया है, हम जानते हैं अगर वो साउथ फेसिंग है तो उसका जो लेफ्ट है वो इस साइड आएगा और राइट वेस्ट की तरफ होगा। लेफ्ट क्यों ईस्ट की तरफ जाएगा? वी नो लेफ्ट के लिए हमेशा ही एंटी क्लॉकवाइज देखते हैं और राइट के लिए क्लॉकवाइज देखते हैं। तो अगर आपको वो कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर है तो आपको इसमें डिफ़िकल्टी नहीं आएगी। तो अगर आपने फर्स्ट और सेकंड पार्ट देखा है DIRECTION SENSE का तो आपको इसमें डिफ़िकल्टी नहीं आएगी। ठीक है, तो अब हमसे पूछा गया था कि पर्सन का फेस जो है वो साउथ डायरेक्शन में है और time वही मॉर्निंग time ही गिवन है, तो उसकी जो शैडो है वो वेस्ट में होगी, दैट इज़ फॉर श्योर, ये एक फैक्ट है। बट हमसे पूछा गया कि उस पर्सन के हिसाब से उसकी शैडो राइट पे होगी या लेफ्ट पे, तो वी नो कि वेस्ट डायरेक्शन देखनी है आपने साउथ के अकॉर्डिंग, तो वो राइट साइड होगी with respect to this person. उसी तरह से अगर आप देखो इवनिंग time पे या जस्ट बिफोर सनसेट, अगर इस तरह से कुछ लिखा है क्वेश्चन में, तो जो आपका सन है वो होगा वेस्ट डायरेक्शन में और शैडो जो होगी वो होगी ईस्ट डायरेक्शन में। यानी ये जो पर्सन है या पोल है इसकी जो शैडो होगी वो ईस्ट की तरफ बनेगी। तो इसमें अब लेफ्ट और राइट का कॉन्सेप्ट कैसे समझना है? अगर ये नॉर्थ फेसिंग खड़ा है तो इसकी जो शैडो होगी वो राइट साइड पे पड़ेगी, क्योंकि ईस्ट देखना है आपने विद रिस्पेक्ट टू नॉर्थ, तो क्लॉकवाइज में होता है and clockwise is for right turn, ठीक है। तो ये शैडो कहाँ पर होगी पर्सन के? राइट साइड पे। उसी तरह से अगर ये पर्सन जो है वो साउथ फेसिंग खड़ा है, उसने साउथ की तरफ जो है अपना फेस किया है, तो उसका राइट और लेफ्ट चेंज हो जाएगा उसी के अकॉर्डिंग। शैडो अगर ईस्ट पड़ रही है, साउथ के अकॉर्डिंग अगर आप ईस्ट देखो तो ये एंटी क्लॉकवाइज होता है, एंड एंटी क्लॉकवाइज जो है DIRECTION SENSE में आपका लेफ्ट साइड को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। साउथ फेस किया है तो उसकी जो शैडो होगी इस पर्सन के हिसाब से लेफ्ट हैंड साइड पे बनेगी। तो ये कुछ कॉन्सेप्ट है, ये आप अपनी नोटबुक पे नोट कर लीजिए, इसको खुद समझने की कोशिश कीजिए, अपने आप को इमेजिन कीजिए एज अ पर्सन। अगर आप यहाँ खड़े हैं और आपका फेस नॉर्थ पे है तो आपका राइट जो है वो ईस्ट की तरफ होगा, and if you face towards south तो आपका लेफ्ट जो है वो ईस्ट की तरफ होगा। ओके, तो अब एक क्वेश्चन देखते हैं एंड लेट्स सी कि हम इसको कैसे अप्रोच करेंगे। So now let's see question number one. One morning after sunrise, तो मॉर्निंग है तो सन आपका ईस्ट डायरेक्शन में हो जाएगा, ठीक है। तो हमें गिवन है Suresh was standing facing a pole. यहाँ पर एक नहीं दो ऑब्जेक्ट्स गिवन है, एक पोल और एक पर्सन जिसका नाम है सुरेश। तो सबसे पहले हम एक पोल बना लेते हैं एंड वी नो कि इस पोल की शैडो कहाँ पर होगी, वेस्ट डायरेक्शन की तरफ, क्योंकि सन ईस्ट में था, शैडो वेस्ट की तरफ बनेगी, दैट इज फॉर श्योर। अब हमें गिवन है कि shadow of the pole fell exactly to his right. ये हिज जो है ये सुरेश के लिए लिखा गया है, तो सुरेश की राइट साइड पे जो है शैडो है। तो यहाँ पर दो केसेस हो सकते हैं, या सुरेश साउथ फेसिंग खड़ा है, ठीक है, उसका जो फेस है वो साउथ की तरफ है, या उसका फेस जो है वो नॉर्थ की तरफ है। अब हमें देखना है सुरेश का राइट साइड वेस्ट कब होगा। तो हम दोनों ही केसेस को एक एक करके देखते हैं। अगर सुरेश नॉर्थ की तरफ खड़ा है तो उसका राइट साइड कहाँ है? नॉर्थ से राइट साइड देखना है क्लॉकवाइज में ईस्ट, यानी कि ये जो है सुरेश का राइट साइड होगा।
और अगर वो साउथ फेसिंग खड़ा है तो उसका राइट साइड होगा वेस्ट की तरफ, राइट साइड। क्वेश्चन में हमें पूछा गया है which direction was he facing, Suresh का फेस साउथ था या नॉर्थ था। तो एक चीज़ गिवन है, शैडो सुरेश के राइट साइड पे है। अगर यहाँ पे सुरेश नॉर्थ फेसिंग हम सोचे कि सुरेश नॉर्थ फेसिंग था और उसका राइट साइड देखे, शैडो ईस्ट की तरफ नहीं हो सकती बिकॉज सन जो है वो ईस्ट की तरफ है, ठीक है। तो ये वाला केस हमारा नहीं बनेगा। सुरेश का जो फेस है वो होगा साउथ की तरफ, क्योंकि अगर सुरेश साउथ की तरफ फेस कर रहा है उसका राइट जो है वो वेस्ट में पड़ता है एंड मॉर्निंग time में शैडो भी वेस्ट की तरफ होगी इस पोल की। सो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए। तो इसी सेम क्वेश्चन को इवनिंग time के हिसाब से चेंज करके देखते हैं। इवनिंग time होगी तो जो सन होगा वो आपका वेस्ट डायरेक्शन में हो जाएगा और शैडो होगी वो ईस्ट में बनेगी। दिस इज योर पोल और इसकी शैडो जो है वो ईस्ट की तरफ बनेगी। सेम क्वेश्चन है, Suresh was standing facing a pole, the shadow of pole fell exactly to his right. ठीक है, बिल्कुल सेम क्वेश्चन, सिर्फ time जो है हमने मॉर्निंग से इवनिंग चेंज कर दिया। अब सुरेश का फेस किस डायरेक्शन में होगा, तो यहाँ पे भी हम दो केस बना के देखते हैं कि सुरेश का राइट साइड ईस्ट की तरफ कब बनेगा। तो फर्स्ट केस देखते हैं, सुरेश खड़ा है साउथ फेसिंग, तो साउथ से अगर आपको ईस्ट जाना है तो वो एंटी क्लॉकवाइज होता है, यानी कि ये सुरेश के लिए लेफ्ट साइड होगी। बट हमें क्वेश्चन में दिया है कि जो शैडो है वो सुरेश के राइट साइड है, तो यहाँ पे ये तो हमारा गलत हो गया। नाउ लेट्स सी, अगर सुरेश नॉर्थ फेसिंग है तो नॉर्थ से अगर आपने ईस्ट देखना है जहाँ शैडो है तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन, यानी कि ये जो है सुरेश के लिए राइट साइड ही बनेगी, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन बन रहा है। तो आंसर हमारा हो जाएगा कि अगर इवनिंग का time है और सुरेश पोल की तरफ फेस करके खड़ा है, पोल की शैडो ईस्ट की तरफ है और सुरेश के हिसाब से the shadow is on right, तो where is Suresh facing, Suresh का फेस किस डायरेक्शन में है? Suresh is facing towards north. तो इतने ही बेसिक क्वेश्चंस हैं आपके क्लास फोर में जो है, इससे ज़्यादा डिफिकल्ट कुछ क्वेश्चंस नहीं आएंगे, but still let's see another question. तो मॉर्निंग time है, सन आपका हो जाएगा ईस्ट डायरेक्शन में। अब यहाँ पर दो लोग गिवन हैं, निवेदिता, निहारिका, दो लोग, ठीक है।
तो अगर ये दोनों वो लड़कियाँ खड़ी हैं और वो फेस टू फेस बात कर रही हैं, अब गिवन है निहारिका की shadow exactly to the right of Nivedita. Shadow दोनों ही लड़कियों के लिए एक ही साइड बनेगी जो कि है वेस्ट साइड पे शैडो बनेगी क्योंकि सन ईस्ट पे है, शैडो वेस्ट में, ठीक है। इससे लेफ्ट राइट का अभी लेना देना नहीं है। लेफ्ट राइट तब आएगा पिक्चर में जब हम बात करेंगे in reference to the person standing, ठीक है। निवेदिता या निहारिका का लेफ्ट राइट होगा, शैडो तो वेस्ट में ही रहेगी। तो हमें बोला है कि निहारिका की शैडो जो है exactly to the right of Nivedita. अब निवेदिता के राइट पे शैडो, शैडो जिसकी भी हो वो मैटर नहीं करता। तो यहाँ से आप अगर ये नाम हटा दो तो इससे भी डिफरेंस नहीं आएगा। डिफरेंस कैसे आएगा हम देखते हैं। शैडो जो है वो राइट है किसके, निवेदिता के। तो दोनों ही लड़कियों का हम लेफ्ट और राइट पहले लिख लेते हैं। नॉर्थ फेसिंग लड़की के लिए शैडो वेस्ट में अगर है तो ये एंटी क्लॉकवाइज में है, यानी इस लड़की के लिए शैडो लेफ्ट में है, ठीक है। और जो लड़की साउथ फेसिंग खड़ी है, ये साउथ फेसिंग है, ठीक है, ये जो लड़की है ये है साउथ फेसिंग। साउथ फेसिंग के लिए अगर आपने वेस्ट देखना है तो वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन होती है, यानी कि क्लॉकवाइज यानी राइट। तो इस लड़की के लिए जो शैडो है वो राइट साइड पे है। तो हमें क्वेश्चन में क्या गिवन था, राइट साइड पे शैडो होगी किसके, निवेदिता के। तो यानी ये लड़की जो है ये निवेदिता है और दूसरी लड़की जो होगी वो होगी निहारिका। तो क्वेश्चन में यही पूछा था, in which direction is Niharika facing. तो निहारिका जो है उसका फेस जो है नॉर्थ की तरफ है। आंसर हमारा आ जाएगा D option, north. So let's see, same question है और time मॉर्निंग की जगह इवनिंग कर दिया। तो लेट्स सी, अगर यहाँ पे आपका जो सन है वो कहाँ पर है, वेस्ट डायरेक्शन में, और उसी तरह से दो लड़कियाँ खड़ी हैं और उनकी शैडो जो है, शैडो कहाँ पर है, ईस्ट की तरफ। तो उसी तरह से इन लड़कियों का लेफ्ट और राइट देखेंगे। एक लड़की के लिए शैडो लेफ्ट में होगी और दूसरी लड़की के लिए शैडो जो है वो राइट में होगी। शैडो रहेगी ईस्ट में ही, बट जिस लड़की ने नॉर्थ की तरफ फेस किया है उसके लिए ईस्ट जो है क्लॉकवाइज में आप देखो तो राइट साइड होता है, और जिस लड़की ने फेस किया है साउथ की तरफ, यानी कि ये वाली साउथ की तरफ फेस किया है तो ईस्ट एंटी क्लॉकवाइज में आपका आता है लेफ्ट साइड। इतना पता चल गया कि जो गर्ल नंबर वन है उसके लिए शैडो लेफ्ट साइड होगी और जो गर्ल नंबर टू है उसके लिए शैडो होगी राइट साइड पे। तो अब क्वेश्चन में आगे देखते हैं, निहारिका's शैडो वॉज, इससे फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि दोनों ही लड़कियों की शैडो ईस्ट में होगी, ठीक है।
शैडो कहाँ पर थी? Exactly to the right of Nivedita. यानी जिस लड़की के लिए शैडो राइट पे है वो लड़की कौन है? गर्ल नंबर टू होगी निवेदिता, तो गर्ल नंबर वन हो जाएगी निहारिका। ठीक है, तो क्वेश्चन पूछा था निहारिका ने किस डायरेक्शन में फेस किया है, तो निहारिका कौन है हमारी? गर्ल नंबर वन, जिसने किस डायरेक्शन में फेस किया है? डाउनवर्ड, यानी कि ये जो साउथ डायरेक्शन है। आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए साउथ। तो ये एक और टाइप के क्वेश्चंस हैं जो शायद आपको आ सकते हैं एग्जाम में। सो आई डोंट वांट कि ऐसा कोई क्वेश्चन हो जो आपने देखा ही ना हो और एग्जाम में आ जाए। तो ये भी एक क्वेश्चन है, मैं डिस्कस कर लेती हूँ and then we'll close this lecture. इसमें क्या है, कुछ कोड्स दिए हैं, जैसे कि मल्टीप्लाई का साइन है तो उसका मतलब हो जाएगा A is south of B, plus sign का मतलब हो जाएगा कि ए नॉर्थ में है बी के, यानी अगर ए प्लस बी दिया है तो आप ऐसे बनाओगे ए और बी, ठीक है, ए जो है बी के नॉर्थ पे बनाओगे। उसी तरह से परसेंटेज साइन का मतलब ईस्ट, माइनस साइन का मतलब वेस्ट। और आपको यहाँ पर एक एक्सप्रेशन गिवन है और क्वेश्चन में पूछा गया है S is in which direction with respect to Q. तो इसको कैसे अप्रोच करना है, एस और क्यू का रिलेशन पूछा है। तो अगर आप देखो हमें सिर्फ इतने एक्सप्रेशन की ही ज़रूरत है, तो पी वाला पार्ट आप नहीं भी लोगे तो भी आपका आंसर आ जाएगा। So let's see, plus sign का मतलब है नॉर्थ, ठीक है, तो क्यू प्लस आर यानी क्यू को आर के नॉर्थ पे बनाना है। साथ ही दिया है आर माइनस एस, माइनस का मतलब था वेस्ट, यानी कि आर जो है वो एस के वेस्ट पे है, ठीक है, ये वेस्ट डायरेक्शन होगी ना एस के अकॉर्डिंग, दिस इज वेस्ट, और आर के अकॉर्डिंग ये होगी क्यू होगा नॉर्थ ऑफ आर। तो ये हमने बना ली डायग्राम। अब क्वेश्चन में पूछा है S is in which direction with respect to Q. With respect to Q यानी क्यू पे खड़े होके देखना है एस किस डायरेक्शन में है। तो ये जो डायरेक्शन आपकी होती है ये कौन सी डायरेक्शन होती है, साउथ ईस्ट। तो आपका ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। और जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है, पार्ट वन में भी पार्ट टू में भी डिस्कस की है ये चीज़, अगर आपको बिना गलती के इसको करना है आप क्या कर सकते हैं, जहाँ पर क्यू है वहाँ पर अपनी डायरेक्शंस बना सकते हैं। ये साउथ होगा, this is west, this is east, right. तो यहाँ से आप सीधा देख सकते हैं कि ये जो डायरेक्शन है ये क्या है, साउथ और ईस्ट के बीच में है, तो साउथ ईस्ट, इसका सही आंसर साउथ ईस्ट होगा। सो, कुछ इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकते हैं, बहुत डिफिकल्ट नहीं होंगे, इसी तरह से इजी क्वेश्चंस ही आपके क्लास फोर की RECRUITMENT एग्जाम में आएंगे। तो ट्राई दिस योर सेल्फ के लिए भी आपका यही क्वेश्चन रहेगा, बट थोड़ा सा चेंज है। क्वेश्चन क्या होगा आपका, तो क्वेश्चन क्या होगा आपने मुझे बताना है, पी की डायरेक्शन with respect to R. ठीक है, ये आपका है try this yourself question. तो इसी क्वेश्चन को यूज करके आप मेरे को बताइए P की direction with respect to R क्या होगी, कमेंट में बता सकते हैं। So keep practicing all of you, अपनी अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए। All the best to all of you. So that's all from my side, thank you for watching.